श्री गुरु ग्रंथ साहब श्लोक, अनेक लीला राज रस, रूपम छतर चमर लखत आसन। रचती मोड़ अज्ञान अंध, नानक सुपन मनोरथ माया। अनेक कौतुक तमाशे राज्य सुख सौंदर्य छत्र चवर और बैठने को शाही सिंहासन। इन पदार्थों में अंधे मूर्ख अविवेकी अविवेकी व्यक्ति ही मस्त होते हैं। अनेक लीला राज रस रूपम छतर चमर तखत आसन, रंचती मोड़ अज्ञान अंध, नानक सुपन्न मनोरथ माया। माया की ये कौतुक तो सपन की चीज़ों के समान है। अनेक प्रकार के कौतुक तमाशे, राज्य सुख, सौंदर्य, छतर, चंवर, बैठने को शाही सिंहासन। इन पदार्थों में वही लोग मस्त होते हैं जो अंधे, मूर्ख, विवेकी व्यक्ति होते हैं। माया की एक कौतुक तो स्वप्न की चीज़ों के समान है। सपने हबी रंग मानिया, मिठा लगड़ा मोह, नानक नाम विहुनिया, सुंदरी माया त्रो। हे नानक जी, प्रभु हरि के नाम से अलग रहने पर तो सुंदर माया छलावा ही है। जैसे सपन में मनुष्य सब प्रकार का आनंद भोगता है और वह उसके लिए आकर्षित बना रहता है, लेकिन जागने पर कुछ भी देखने में नहीं आता। वैसे ही मनुष्य का संसारिक आनंद है। आज है, कल नहीं। नानक नाम विहुनिया सुंदरी माया त्रो। सपने सेती चितु मूर्खी लाया, विसरे राज रस भोग जागत पखलाया। अर्जा गई विहाई तंदे ताया, पूर्ण पैना काम मोया माया, किया बेचारा जंतु जा आपी पुलाया। मूर्ख मनुष्य सपन के मुँह में घिरा हुआ है। राज्य और रसों के भोगों में प्रभु को विस्मृत करके बड़बड़ा रहा है। दुनियावी धंधे में भटकते हुए उसकी तमाम उम्र बीत जाती है, लेकिन माया मोह में आबद्ध व्यक्ति के काम समाप्त होने में नहीं आते। बेचारे जीव के भी क्या वश, उस प्रभु ने ही इसे भ्रम में डाला हुआ है। पूर्ण पैना काम मोया माया, किया बेचारा जंतु जा आप ही पुलाया। श्लोक, बस्ती स्वर्ग लोक जितते, पृथ्वी नव खंड, विसरत हरि गोपाल नानक, ते प्राणी उद्यान परमन। यदि स्वर्ग जैसा देश में रहते हो, यदि तमाम पृथ्वी को जीत लें, इतना होने पर भी यदि जगत के रक्षक प्रभु हरि को भुला दें तो मानो वे मनुष्य जंगल में भटक रहे हैं। कोतक कोट तमासिया चिति न अवसु नाई, नानक कोड़ी नरक बराबरे उजड़ो सोई थाई। जगत के करोड़ों कौतुक पूर्ण तमाशों के कारण यदि प्रभु का नाम हृदय में ना रहे तो हे नानक जी, उस हृदय को उजाड़ समझो, जिस हृदय के अंदर हरि का वास नहीं। वह स्थान भयावह नरक के तुल्य है, जहाँ हरि का वास नहीं। महाभयान उद्यान नगर करी मानिया, झूठ समग्री पेखी सच्चू करी जानिया, काम क्रोधी अहंकारी फिरी देवानिया, सिरी लगा जम डंडू ता पछानिया, बिनु पूरे गुरुदेव फिरे सैतानिया। अत्यंत भयावह जंगल को जीवों ने शहर स्वीकार कर लिया। इस नश्वर पदार्थों को देख करके हमेशा स्थिर रहने वाले मान लिया। इसलिए अहंकार वश पागल हुए वे काम, क्रोध एवं लोभ के वशीभूत होकर के फिरते हैं। लेकिन जब मृत्यु का डंडा सिर पर लगता है, तब पश्चाताप करते हैं। वास्तव में पूर्ण गुरु की शरण लिए बिना मनुष्य शैतान के तुल्य है। काम क्रोधी अहंकारी फिरी देवानिया, सिरी लगा जम डंडू ता पछानिया, बिन पूरे गुरुदेव फिरे शैतानिया।